Everyone, welcome on my YouTube channel Kalakari Artist. So आज का जो हमारा क्वेश्चन पेपर रहेगा वो DSSSB TGT art 2018 का रहेगा। तो इसमें देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हमारे पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि पत्थर की मार विजय मूर्तिकला किस गुफा में प्राप्त होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है छब्बीस संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँचवीं शताब्दी के ध्यानमग्न बुद्ध किससे संबंधित हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर आपका सेकंड नंबर, जो कि है गुप्तकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सील में प्राप्त जो कि पीपल वृक्ष पकड़ी हुई दो महिलाएं किस स्थान से संबंधित हैं? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है चान्हुदड़ो। और चान्हुदड़ो कहाँ पर पड़ता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि और जो चान्हुदड़ो है वो आपका पाकिस्तान में पड़ता है। इसकी खोज जो थी एन जी मजूमदार ने की थी, वो भी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाइमाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है गोदावरी। और गोदावरी जो है वो प्रवरा नदी के नाम से भी जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस सम्राट ने अशोक किस सम्राट ने धर्म और दर्शन पर अपने विचारों की व्याख्या करने के लिए पत्थर का उपयोग करना शुरू किया था? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंगा के किनारे मौर्य द्वारा निर्मित विशाल लकड़ी का किला कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा संस्कृति संदर्भ में रॉक कट आर्किटेक्चर किस जगह पर पाया जाता है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड धोलावीरा। और धोलावीरा ही एकमात्र स्थल है जो कि त्रिस्तरीय पद्धति में वहाँ पर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त अवधि में मूर्तियों की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं रही हैं? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है देवताओं के चारों ओर हलो की विस्तृत सजावट होती थी। तो ये आपके गुप्त काल की मूर्तियों की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्वी भारत में शुंग साम्राज्य के संस्थापक और पहले शासक कौन थे? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है पुष्यमित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुषाण काल में बैठे हुए बुद्ध कटरा माउंट से प्राप्त हैं, वो कि कहाँ पर संग्रहित है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है सरकारी संग्रहालय मथुरा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है कि पद्मपाणि चित्रकला में फूल धारण किए हुए बुद्ध कौन सा रंग है फूल का? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है नीला कमल। तो जो कमल पकड़े हैं वो किस कलर का है? नीला कलर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पन सील का उपयोग मुख्य रूप से किस लिए किया जाता था? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है संपत्ति का स्वामी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार गुफाओं का अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर है आपका फर्स्ट नंबर, जो कि है निवास हॉल के साथ मठ, यानी कि जो वहाँ के बौद्ध भिक्षु होते थे उनके बैठने का स्थान बिहार कहा जाता था। और जो यहाँ पे प्रार्थना हॉल दिया हुआ है उसको चैत्य नाम से जाना जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मपाणि चित्रकला का नाम पद्मपाणि है क्योंकि, अब इसका रीजन क्या है? तो राइट आंसर है आपका फर्स्ट नंबर, जो कि है हाथ में कमल लिए हुए, और कमल किस कलर का है? तो नीला कलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से स्कूली कलाकार बौद्ध विषयों पर केंद्रित थे? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है गांधार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता आलमगीरपुर में दिखाई पड़ती है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है हड़प्पा, और हड़प्पा को ही सिंधु भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी गुफाएं हीनयान दृष्टिकोण को दर्शाती हैं? अब हीनयान गुफाएं कौन कौन सी हैं? आठ, नौ, दस, बारह और तेरह और पंद्रह, ये आपकी हीनयान से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवी माँ यानी कि मदर गॉडेस की सबसे विशेष विशेषता क्या रही है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है पंखे नुमा टोपी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपका कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर की एक वर्ग पीठ पर बैठे हुए मूर्ति के मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है ब्रज पारिकासन मुद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता के किस साक्ष्य के कारण आर्य जो थे वो सभ्यता के रूप में जाना जाता था? तो राइट आंसर है आपका फर्स्ट नंबर, जो कि है स्क्रिप्ट और तांबा। स्क्रिप्ट जो लिखा हुआ होता था और तांबा एक धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिरे परदू तकनीक किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है मूर्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडो सारसेनिक वास्तुकला के रूप में कौन सी शैलियाँ जानी जाती हैं? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है इंडो इस्लामिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मंदिर योजना का एक तारा की तरह दिखता है और तारामय योजना के रूप में जाना भी जाता है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है होयसल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रांतीय शैलियों का वह स्थान नहीं है। तो इसमें राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा गांडा ने कौन सा मंदिर संबंधित है? तो राजा गांडा से संबंधित आपका है कंदरिया का महादेव मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी गुफा अपने उस उल्लेखनीय थीम के लिए दिखाती है जो कि रावण द्वारा माउंट कैलाश पर्वत को हिलाते हुए थीम को दिखाया गया है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है सोलह नंबर। सोलह नंबर की गुफा है वो आपके कैलाश नाम से जानी जाती है एलोरा में, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है और वो आपकी राष्ट्रकूट राजवंश में बनाई गई थी।
अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा चोल मंदिर वास्तुकला का हिस्सा नहीं है? तो राइट आंसर आपका फर्स्ट नंबर जो कि है गर्भगृह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिर की उन निम्नलिखित में से कौन सी नागर पूर्वी भारत में है? तो राइट आंसर है आपका फर्स्ट सॉरी थर्ड नंबर जो कि है जगन्नाथ का पुरी मंदिर, और वहाँ पे उड़ीसा में यह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1921 ईस्वी में भारतीय कांग्रेस राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में झंडे का प्रस्ताव किसने रखा था? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड गांधी, यानी कि महात्मा गांधी जी ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबलीपुरम में पूर्व और पश्चिम में निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर स्थापित है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो कि है शिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर वास्तुकला का शब्द यानी कि फीचर दिल प्लास दिक्पलास का प्रयोग करता है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो कि है चोल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से इंडो इस्लामिक वास्तुकला पारंपरिक रूप से वर्गीकृत नहीं है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो कि है ग्रीको शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन गोल गुंबज बीजापुर में निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री उपयोग की गई है? तो बीजापुर का जो गोल गुंबज बना हुआ है उसमें आपका गहरा भूरा बेसाल्ट पत्थर का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से स्कूल की विशेषता देवी देवताओं का चित्रण रही है? देवी देवताओं का चित्रण मुख्यतः आपके पहाड़ी शैली में हुआ है, तो इसलिए थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है ताजमहल पर कौन सी किताब कैलीग्राफी पर तैयार की गई है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर फोर जो कि है कुरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मंदिर के कुछ हिस्सों के सही अवरोही अवरोही क्रम की पहचान करें। तो राइट आंसर आपका दिया हुआ है कलसा यानी कि कलश, उड़शिखरा और अधिष्ठाना, ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्भघर का अर्थ क्या है? तो गर्भघर को गर्भगृह के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सम्राट ने कुतुब मीनार को पूरा किया और तीन कोषागार जोड़े हुए थे? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो कि है इल्तुतमिश, और इसका प्रारंभ कराने का कार्य जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। दिया हुआ है कि ब्लैक पैगोडा में भारी पहियों के कितने जोड़े हैं? तो राइट आंसर आपका option number second sorry four number जो कि बारह यानी कि बारह जोड़ी वहाँ पे दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा भारतीय मंदिर का हिस्सा नहीं रहा है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर जो कि है वेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सम्राट ने दरब आवरण को चालू किया हुआ था? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो कि है अकबर। अकबर के समय में ही दरबारनामा चालू हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहली सार्वजनिक आधुनिकतावादी मूर्तिकला किसकी रही है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है संथाल परिवार। और संथाल परिवार जो बनाया गया है वो राम किंकर वैज के द्वारा बनाया गया है। राम किंकर का वैज जो है वो प्रख्यात एक मूर्तिकार माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुल्लू स्कूल का सबसे पुराना नाम क्या रहा है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है कुलंत पीठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से कलाकार स्वतंत्रता से संबंधित दांडी मार्च को चित्रित किया है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है नंदलाल बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है राधा बानी ठाणी किसने चित्रित किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है निहाल चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सम्राट ने अपने कोर्ट के लिए कलाकार विचित्र को नियुक्त किया हुआ था? तो विचित्र आपके शाहजहां काल में चित्रित चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी पेंटिंग महाभारत की कहानी को दिखाती है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है Shantanu and Matsygandhi. Next question है कि राजा रवि वर्मा ने चित्रों में से कौन सा चित्र भारतीय अर्थशास्त्र की दयनीय अवस्था को दिखाया हुआ है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है भिक्षुक परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपका कि who created the Indian Society of Oriental Art. ये यहाँ पे इंग्लिश में दे दिया हुआ है, बट यहाँ पे हिंदी में इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ मैं, जो कि बताया गया है कि तो the Indian Society Oriental Art है उसको किसने बनाया हुआ था? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है अवनीनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्कूल विशुद्ध भारतीय शैली कहलाया? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है मेवाड़ शैली। मेवाड़ शैली को ही विशुद्ध भारतीय शैली कहा जाता है, जो कि राजस्थानी शैली की एक मुख्य शैली रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उल्लेखनीय मूर्तियों में से जो श्रम की विजय है, यानी कि श्रम की जीत, वो कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर है आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है Marina Beach, Chennai. Next question दिया हुआ है कि चौगान प्लेयर पेंटिंग किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है जो दारा जोधपुर, यानी कि दारा नामक चित्रकार ने जोधपुर में चित्रित किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन से कलाकार भारतीय लोक कला से संबंधित हैं? तो भारतीय लोक कला से संबंधित हमारे यामिनी राय रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस स्कूल ने प्रसिद्ध हिंडोला राग चित्रित किया हुआ है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है Ahmednagar. Next question, Mughal school का फारसी चित्रकार कौन सा रहा है? तो राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है Mir Sayyid Ali. Next question, Nujum ul Uloom किस संग्रहालय में स्थित है? तो यह आपके चेस्टरबेटी संग्रहालय में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शाहजहां की मृत्यु की चित्रकारी किसके द्वारा की गई है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है अवनीनाथ टैगोर।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बंगाल स्कूल के लघु चित्रों से संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है ग्रीस रोमन कला का प्रतिबिंब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which artist painted scene from the lives of the awardness and also awardee Padma Bhushan, यानी कि ऐसा कौन सा कलाकार है जो आपके पद्म भूषण से संबंधित है? तो पद्म भूषण आप सबसे पहले यामिनी राय को ही मिला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है कि कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन, यानी कि कृष्ण गोवर्धन पर्वत उठाते हुए किसके द्वारा चित्रित किया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है मिस्किन, जो कि एक मुगल काल के प्रख्यात चित्रकार रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट आबू दिलवाड़ा मंदिर में जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है बिमल शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलाकारों के संरक्षण का समय बीत चुका है, अब उन्हें अपने आप को प्रतिष्ठित करना चाहिए, ये किसका कथन है? तो के के हेब्बर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अजंता गुफाओं में कितनी शैलियाँ मिल सकती हैं? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है बीस प्रकार की रेखा शैली प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि याजी क्या है? तो याजी जो है आपका आधारभूत मंदिर में पौराणिक गाथाओं से संबंधित जानवर होता है, उसे ही याजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नटराज में बाएं हाथ में भुजंग तस्ता उनके भाव मुद्रा को प्रतिबिंबित करता है, इसका मतलब क्या है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, जो कि है माया या भ्रम के पर्दे को दूर करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following painter use wax and oil mixing technique in colour? तो इसमें राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है जी आर संतोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुजरात और महाराष्ट्र में रंगोली की परंपरा का दस्तावेजीकरण किसने किया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है ज्योति भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाढ़ में मोहनजोदड़ो कितने बार नष्ट हो चुका है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है सात बार से अधिक बार मोहनजोदड़ो जो है वो बाढ़ से नष्ट हो चुका है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर प्रारंभिक पाल शैली का एक उदाहरण रहा है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है सिद्धेश्वर महादेव मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोगीमारा गुफा की कुल ऊंचाई कितनी है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है छः। अब यहाँ की लंबाई चौड़ाई तीनों की बात करें तो यहाँ पर दस गुणे छः गुणे छः ऐसे करके इसकी माप को ज्ञात कर सकते हैं। जो दस हमारी है वो लंबाई, चौड़ाई इसकी छः और ऊंचाई छः, तो इस बिहाफ पर आपके सिक्स आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी साइट हॉर्स पैटर्न पर पहले अवशेषों को दर्शाती है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है सुतकोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सामग्री का उपयोग जगन्नाथ मूर्ति में किया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है लकड़ी। Next question, which Indian artist known for the for his paintings of figure set amidst diagonal shape of colour, यानी कि डायगोनल कलर यानी कि विकर्ण रंगों का लिए जाने जाते हैं, वो आपके तैयब मेहता राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 22 अगस्त 2018 को निम्नलिखित में से किस कलाकार का निधन हो गया? वह कलर विस्कोसिटी प्रोसेस का मास्टर था। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि है Krishna Reddy. Next question is, Jawaharlal Nehru ने किस गुफा सॉरी किस समूह की प्रदर्शनी में उद्घाटन किया हुआ था? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है 1890। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शहर में सूती कपड़े का एक टुकड़ा मिला हुआ है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा अजंता की गुफा के समान है? तो राइट आंसर है आपका थर्ड नंबर, जो कि है Sigiriya. Next question is, which is which of the following artist learned Nepali metal casting metal casting on execute a war memorial? तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है शंखू चौधरी। तो शंखू चौधरी एक फेमस मूर्तिकार रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है कि किस स्थान पर पक्षी का पिंजरा पाया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त सिक्कों का पहला संग्रह कहाँ पर पाया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है कालीघाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रसिद्ध मुगल सम्राट ने भारतीय कहानियों के ऊपर काम शुरू किया है? तो भारतीय कहानियों पर आपके अकबर जो है वो प्रख्यात रहे हैं। भारतीय कला पर इन्होंने सबसे ज़्यादा कार्य करवाया हुआ है। तो राइट आंसर आपका option number third. Next question है, रामकिंकर बैज मूर्तियाँ ज़्यादातर किसकी बनाई है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है सीमेंट एंड कंक्रीट। अगला क्वेश्चन अब देख लेते हैं। दिया हुआ है कि भारत माता और शांतिदीप किसने चित्रित किया है? तो राइट आंसर है आपका अवनीनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुल्लू स्कूल का प्रसिद्ध चित्रकार कौन रहा है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है सजनू और भगवान। Next question, Shailendranath Dey, Asit Kumar Haldar, DP Roy Chowdhury के मास्टर कौन थे? तो इनके गुरु का नाम अवनीनाथ टैगोर था। बंगाल शैली से रिलेटेड है ये सब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय कोटा स्कूल ऑफ आर्ट में अधिकतर चित्रित किया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है शिकार दृश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुसैन द्वारा उपयोग किए जाने वाले सबसे आम जानवर का नाम क्या था? तो घोड़ा था, जो कि इनका फेम मतलब कि एक प्रख्यात चित्र रहा है हॉर्स, और ज़मीन इनका सबसे ज़्यादा फेमस रहा है चित्र हुसैन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी स्टाइल पेंटिंग का केंद्र रहा है? तो ये आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनी शैली में चित्रों में किस प्रकार का कैनवास का इस्तेमाल किया जाता था? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है कागज और हाथी दांत। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पेंटिंग के कार्य के लिए निम्नलिखित में से किस कलाकार स्टूडियो का अपनी जापानी कलाकार याको यामा ताइकबान द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है अवनीनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कोई भाषा संप्रेषण की बजाय एक विषय के रूप में सीखी जाती है तो मूल्यांकन के लिए होता है। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, जो कि है भाषा के उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध सामाजिक विज्ञान है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जो कि है मानव शास्त्र। ये जो क्वेश्चंस आपके दिए हुए हैं, ये आपके ट्वेंटी जो अदर मतलब कि हमारे जो सब्जेक्ट होता है सेकंड पेपर में, उसमें जो बीस नंबर के क्वेश्चंस अदर आते हैं, जो कि आपके टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड होते हैं, ये अब हमारे जो नीचे के जो क्वेश्चंस हैं वो अब रहेंगे। तो इसमें देख लीजिए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हमारे पूछे ही गए थे। तो शिक्षा का एक महत्वपूर्ण सामाजिक उद्देश्य अवसरों में समानता लाना और पिछड़े या वंचित वर्गों और व्यक्तियों को अपनी सामाजिक और आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए एक साधन के रूप में शिक्षा का उपयोग करने में सक्षम बनाना, ये, ये कोठारी आयोग के द्वारा कहा गया है। ये हाल में पहलों में प्रतिबिंबित है। तो विकल्प में से चयन करना था। तो राइट आंसर है इसका फोर नंबर, जो कि है आर टी ई नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तत्काल भाषण वाक कौशल सुधारने में संतुष्ट है क्योंकि यह डैश विकसित करता है। तो ये क्या विकसित करता है? भाषण के जरिए विचारों का स्पष्ट उद्गार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चूज द अप्रोप्रिएट्स ऑप्शन. तो इसमें राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है, इसको आप एक बार जरूर हिंदी में कन्वर्ट करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम विषय को निम्नलिखित में से वर्णित कर सकते हैं। विषय को कई डैश के अधीन पढ़ा जा सकता है। तो किसके अधीन? शिक्षणों के अधीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कक्षा में परिचर्चा से पहले छात्रों को दिए गए पाठ को पढ़ने की अनुमति देने का फायदा यह है कि, तो उससे फ़ायदा क्या मिलता है कि छात्रों की सहभागिता बढ़ती है और उस पर चर्चा लंबी चलती है। तो थर्ड नंबर आपका ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाक्य को पूरा करना है। अंकगणितीय प्रतीक होते हैं, किसका होते हैं? संक्षिप्त और शब्दांबर के मुक्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश में माता पिता की संपत्ति में हिस्सेदारी करने का समान जन अधिकार देते हैं, देते हुए बेटियों को बेटे से समतुल्य सहदायिक के रूप में रखा जाता है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, जो कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 2005। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए गई सूची सर्वोत्तम विकल्प को चुनिए। तो ज्ञान प्राप्त करने के लिए अनुभव से जो है दृष्टिकोण का एक उदाहरण रहा है, तो अनुभवजन्य, तो ये राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि है अनुसंधान, ये आपका इससे रिलेटेड है। अब आपके जो ड्राइंग का क्वेश्चन पेपर था DSSSB TGT ART का, तो मैंने पूरा सॉल्व कर लिया है, जो कि 2018 का था। अब आप इसको देख लीजिएगा पूरा, और अगर आप चाहते हैं कि इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो लाऊं, जो कि सारे ऑप्शन से आपके कभी-कभी क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इसके लिए आप कमेंट ज़रूर करिएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.